चीजें बहुत आगे चल रही है uday वन में, हमको चीजें शुरू से पढ़नी है, एकदम बेसिक से पढ़नी है। तो आप सभी बच्चों की हैवी डिमांड पर पीडब्ल्यू लेकर आ गया uday 2.0।
हंसी खेलते पूरी बायो निकल जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। और NCERT का तो क्या है, हम मिक्सी में घोल के पी जाएंगे।
सभी के सभी क्लासेस बेटा लाइव रहने वाली हैं और सभी के सभी लेक्चर जो है वो Hinglish Language में रहने वाले हैं।
के लिए ये वाली टीम तो आपको मिल ही रही है, साथ में एक एक्सपर्ट टीम class 11th के लिए पीडब्ल्यू आपके लिए लेके आ गया है।
मैं भी आप लोगों की तरह ही थी, ऐसी शैतान सी, पढ़ाई नहीं करती थी ज़्यादा। तो क्या होता है, अपन को समझ नहीं आता एक पॉइंट पे कि हम जेई करें कि हम नीट करें। तो ये बैच आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, जो लोग कंफ्यूज रहते हैं, जिनको अभी डिसाइड करनी है चीज़ें।
और इतना ही नहीं, इसके साथ एक सरप्राइज भी है। अगर आप uday 2.0 batch बाय करते हो,
हेलो बच्चों, क्या हालचाल? भाई आप सभी की हैवी डिमांड पर हम लेकर आ गए uday 2.0। बहुत सारे बच्चे class 11th के जब सर 10th पास करके आए थे तो बहुत जोश में थे ये लोग class 11th में एंटर करने, पर जैसे स्कूल में गए, पहली क्लास अटेंड करी, चीजें समझ में नहीं आई इनको। लगा यार 11th तो कुछ और ही चीज़ है, अभी तक जो पढ़कर आए थे वो बहुत कम था, 11th में एकदम सिलेबस बहुत ज़्यादा हो जाता है और कहीं ना कहीं NCERT class 11th की समझने में बहुत दिक्कत आती है बच्चों को, और बच्चे बहुत सारे गिव अप कर देते हैं, स्पेशली जो पीसीएमबी के बच्चे, मैं उनके लिए बात कर रहा हूं।
बिल्कुल हो जाता है।
तो class 11th के Physics Chemistry मैथ्स जिन्होंने लिया हो या Physics Chemistry बायो जिन्होंने लिया
या फिर पीसीएमबी दोनों भी लिए होते हैं,
पीसीएमबी दोनों लिए हैं, है ना, जिनको स्कूल की तैयारी करनी है कक्षा 11वीं की, class 11 के साइंस के बच्चे, बहुत दिनों से आप लोग हैवी डिमांड कर रहे थे कि uday 2.0 कब आएगा, uday 2.0 कब आएगा। जब हमने uday 1 लॉन्च किया था उस समय सच में हमारा कोई प्लान नहीं था uday 2.0 लाने का, है ना। और आप जानते हो कि पीडब्ल्यू हमेशा बच्चों की सुनता है, है ना। हमने देखा uday 1 में स्पेशली बच्चे जो अभी एनरोल हुए थे उनका ये था कि हमारा बैकलॉग हो गया है, है ना, चीजें बहुत आगे चल रही है uday 1 में, हमको चीजें शुरू से पढ़नी है, एकदम बेसिक से पढ़नी है, डे जीरो हमको सारे चैप्टर शुरू से पढ़ने हैं, तो हमारे लिए क्या। तो आप सभी बच्चों की हैवी डिमांड पर पीडब्ल्यू लेकर आ गया uday 2.0। इस बैच में आपको मिलेंगे भारत के बेहतरीन टीचर, पीडब्ल्यू के सारे टीचर ऑसम है, पर ये जो टीम आ रही है uday 2.0 की, ये टीम जेई और नीट में पढ़ाती थी, है ना। हमने स्पेशल उनसे रिक्वेस्ट की है कि आप लोगों को NCERT का पूरा फील, जो class 11th में जब स्कूल में अपने को NCERT पढ़ाई जाती तो समझ में नहीं आता है कि यार ये क्या हो रहा है सब अपन, और इतना रट भी नहीं सकते सर, इतना सिलेबस है कि रट भी नहीं पाओगे, है ना।
करेक्ट है, बिल्कुल सही बात है।
तो वहां पे आपको चाहिए फील, वो फील आपको इस बैच में मिलेगी, आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे हो जाएंगे और मेक श्योर करेगी ये टीम कि आपके 95% के ऊपर मार्क्स आराम से class 11 में आ जाए।
और सर ये गुरु पूर्णिमा का जो हमारा ये अवसर रहता है साल में एक बार के पीडब्ल्यू की तरफ से, इस गुरु पूर्णिमा के पावन अवसर पर हम हर साल इसको सेलिब्रेट करते हैं और बच्चों को हैवी डिस्काउंट्स देते हैं सभी बैचेस पर। तो उसी डिस्काउंट के चलते ये uday 2.0 batch जो आपका है, जो कि class 11th की तैयारी करवा रहा है साइंस के स्टूडेंट्स की, वो वैसे पैंतीस सौ रुपए का है, लेकिन आपको दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए यानी टू ट्रिपल नाइन रुपीज के अंदर मिल रहा है।
और इतना ही नहीं, इसके साथ एक सरप्राइज भी है।
हाँ,
अगर आप uday 2.0 batch बाय करते हो
तो आपको uday 1.0 का एक्सेस मिल जाएगा। मतलब आपके पास दो टीम रहेगी, uday 1 की भी uday 2 की भी, है ना। आप जिससे पढ़ना चाहो आप उससे पढ़ सकते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको जेई और नीट की तैयारी नहीं करनी होती, पर वो साइंस और मैथ्स से ले लेते हैं, है ना। आगे जाके आपको बीएससी करना हो, है ना, आगे जाके आपको यूपीएससी की तैयारी करनी है, आपको केवल क्लास ट्वेल्थ साइंस से देनी है। और आपका ये कि यार मेरा क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में 95% के ऊपर मार्क्स आ जाए, class 11th में मेरे 95% के ऊपर मार्क्स आ जाए, तो यार ये बैच उन सारे बच्चों के लिए है।
बिल्कुल
साथ में बच्चों सारे सब्जेक्ट, ये बहुत बड़ी बात है, है ना, ये कभी नहीं हो पाया।
ये और कभी नहीं हो पाया सर, ये पीडब्ल्यू के इतिहास में कभी नहीं हो पाया कि आप 11th क्लास में जा रहे हो और आपको Physics भी मिल रहा है, Chemistry भी मिल रहा है, मैथ्स भी मिल रहा है, Biology भी मिल रहा है, हिंदी मिल रहा है, English मिल रहा है, कंप्यूटर मिल रहा है और Physical Education भी मिल रहा है, यानी पी भी मिल रहा है। यानी ये सब के सब सब्जेक्ट्स कॉम्बिनेशन एक ही बैच के अंदर मिलना अभी तक इतिहास में नहीं हो पाया Physics Wallah के। तो भाई ये फाइनली हम लोग लेकर के आ गए और अगेन आप लोगों की हैवी डिमांड ही थी इसको लेकर के भी, जो हम लोगों ने इसमें पूरी कर दी है।
हाँ, जो भी प्रीवियसली एनरोल्ड थे uday 1.0 में, उनको सबको uday 2.0 का एक्सेस फ्री में दे दिया जाएगा, पर उसमें टाइम लगेगा बच्चों।
uday 2.0 के अंदर बिल्कुल स्क्रैच से, एकदम स्टार्टिंग से क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। तो आप सभी जिन बच्चों का बैकलॉग है, जो कि अब पूरा कहीं ना कहीं नहीं हो पाएगा क्योंकि दो ढाई महीने निकल चुके हैं सर उस बैच को, वो uday 2.0 से एकदम स्टार्ट फ्रेश तैयारी कर सकते हैं।
बिल्कुल,
और
मतलब आप अपनी घड़ी में set time T equal to zero यहां से सेट कर दीजिए।
बिल्कुल
29 जुलाई को क्लास स्टार्ट हो जाएगी और ये पूरे साल भर की प्राइस है 3000, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिल रहे हैं। तो आप कभी देखोगे तो यार एक सब्जेक्ट के अपन महीने की जो ट्यूशन फी है ना, वो 3000 रुपए देते कि यार Physics का मैं ट्यूशन अटेंड करने जा रहा हूं तो मेरे 3000 रुपए लग जाते, क्योंकि 11वीं में Physics में ही दो किताब होती है, है ना।
सही बात है
तो यहाँ पे आपको Physics भी मिल रहा है, Chemistry भी मिल रहा है, Mathematics भी मिल रहा है, Biology भी मिल रहा है, हिंदी भी मिल रहा है, English भी मिल रहा है। और फिर बच्चों की डिमांड रहती है कि नहीं कंप्यूटर और पीई भी मिल जाए, जो मेरे ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तो वहां पे आपको उनकी भी रिकॉर्डेड क्लासेस भारत के बेहतरीन टीचर द्वारा प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो वन स्टॉप सॉल्यूशन है, class 11 की सारी प्रॉब्लम uday सॉल्व करेगा, uday 2.0। आप सारे, आप, आपके दिमाग में कभी ये बात है कि यार मेरे को 11वीं में स्कूल में फोड़ना है, स्कूल में मचाना है, NCERT मतलब एकदम निचोड़ कर पूरी समझ लेनी है, तो यार ये टीचर मेक श्योर करेंगे कि आपको मजा आ जाए। स्कूल एग्जाम में 95% लाने के लिए India का सबसे बड़ा, सबसे बेहतरीन, सबसे पावरफुल बैच है uday.
सर। पीडब्ल्यू जो भी बैच निकालता है वो India का सबसे बड़ा बैच तो बनता ही है <laughs> इसमें तो कोई शक नहीं है, तो बेहतरीन बनता है।
हाँ, बड़ा भी बनता है, बेहतरीन भी बनता है और सबसे ज्यादा अफोर्डेबल भी होता है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल
रियल टाइम एक्सपेरिमेंट कराए जाएंगे, उसके साथ आपके सारे टॉपिक, मतलब यार देखो क्या होता है ना, हम चीजें पढ़ लेते हैं, है ना, मतलब स्कूल में भी क्या होता है जनरली आपको NCERT रीड करा दी जाएगी, है ना, लाइन मतलब उसका जो English की लाइन है उसको हिंदी में ट्रांसलेट करा दिया जाएगा। पर वो जो फील है ना, क्योंकि Physics हो गया, Chemistry हो गया, Mathematics हो गया, बायो हो गया, ये ऐसे सब्जेक्ट है जो रटने के नहीं होते यार, ये इनको समझ सकते हो क्योंकि आपने ये चूज किया कि मेरे को साइंस लेना है, मेरे को Mathematics लेना है, है ना। तो वहां पे जो एक्सपेरिमेंट वाली फीलिंग है वो आपको यहाँ की पीडब्ल्यू की क्लासेस में मिलेगी और आपको पता नहीं लगेगा कब आपका डेढ़ घंटा क्लास का निकल गया। तो फिर आपको कुछ और करने की जरूरत ही नहीं, कोई और किताब करने की जरूरत नहीं है, कुछ
कहीं और ट्यूशन ज्वाइन कर रखी हो, कहीं भैया दीदी के यहाँ गली में जाकर के पढ़ाई कर रहे हो, कोई फायदा नहीं है इन सब चीजों को करने का। जब एक ही स्टॉप, वन स्टॉप सोल्यूशन आपको मिल रहा है सारे सब्जेक्ट्स का, तो और कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है।
बिल्कुल।
अपना घर पर बैठ करके इस पीडब्ल्यू की ऐप से आप लोगों ने पढ़ाई करनी है, Uday 2.0 batch को परचेज करना है।
टेंथ में उड़ान में भी आपने देखा किसी भी state के टॉपर का, हाँ
स्टेट toppers, district टॉपर्स, स्टेट टॉपर्स, स्कूल टॉपर्स, district, सारे ये हमारे हैं सर।
उड़ान बैच के थे। फिर आपने नीट में देखा, नीट जितनी बड़ी एग्जाम में आपने देखा कि 720 आउट ऑफ 720 पीडब्ल्यू से आया इस साल।
एनडीए के अंदर वन आई, उसके बाद ए I R to आया, सीए के अंदर ए I R one आया,
एनडीए में एआईआर 1 आया ऑनलाइन से, AIR 1 आया, आईआईटी जेईई एडवांस में एआईआर 52, हाँ आईआईटी जेईई एडवांस, मतलब मैं, ये तो बहुत बड़ा मिथ था कि जेईई एडवांस में ऑनलाइन से रैंक नहीं आ सकती।
यूपीएससी के अंदर ए I R five आया सर। एडवांस में। <laughs>
सुशांत की जब रैंक आई, प्योर ऑनलाइन का बच्चा, उसने कुछ ऑफलाइन ज्वाइन नहीं किया था, पूरा हमारे हमसे पढ़ा 2 साल इलेवन ट्वेल्थ अर्जुना में, लक्ष्य में, और उसकी ए I R 52 आ गई।
प्योर ऑनलाइन
तो ये वाला मिथ जो था ना कि यार ऑनलाइन से रैंक नहीं आती, ऑनलाइन से रिजल्ट नहीं आता, वो पीडब्ल्यू ने ब्रेक कर दिया, है ना।
टूट चुका है। तो ये है भाई आपके सामने बेहतरीन टीम।
ये दो टीम आपको मिलने वाली है।
ये है uday के अंदर ऑलरेडी जो पढ़ा रहे हैं आप, आप लोगों के टीचर्स जो लास्ट ईयर उड़ान के अंदर भी थे, इनमें से भी कुछ जाने माने चेहरे आप लोगों ने पहले भी देखे हुए हैं और कुछ चेहरे यहाँ पर नए भी हैं हमारे साथ। सभी को हम लोग इनवाइट करेंगे एक एक करके। और ये हमारी टीम Uday 2.0 के अंदर रहने वाली है। अगेन क्लास स्टार्ट होने वाली है उनतीस जुलाई से, यानी ज्यादा समय नहीं है, आ, दस ही दिन का समय है सर।
और अभी गुरु पूर्णिमा का ऑफर चल रहा है तो इसकी प्राइस को ड्रॉप कर दिया है, जैसा मैं बता रहा हूँ 3000 रुपीज की प्राइस है। और इसके साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, ये फ्री मिल रहा है uday. तो बहुत सारे बच्चे क्लास टेंथ के हैं जो इन टीचरों से पढ़े हैं क्लास टेंथ में, है ना, और उनको वही वाली, अ, वाइब मैच करनी कि यार हमको जो टेंथ में जैसी वाइब मिली थी वैसी इलेवेंथ में भी रहनी चाहिए, हमारा जो वो उनके साथ बॉन्डिंग है वो मिले, तो उसके लिए ये वाली टीम तो आपको मिली रही है। साथ में एक एक्सपर्ट टीम क्लास 11th के लिए पीडब्ल्यू आपके लिए लेके आ गया है। ये वाली टीम आपको uday 2.0 में देखने को मिलेगी। तो ये दोनों टीमों की चॉइस रहेगी आपके पास।
बैच की डिटेल्स ये रहने वाली है कि बेटा कंप्लीटली साइंस बेस्ड टीचिंग है यहाँ पर, यानी साइंस के सभी सब्जेक्ट्स को कवर किया जाएगा, है ना, और आपके बेस्ट फैकल्टीज रहने वाले हैं पूरे इंडिया के, जो कि सारा का सारा सिलेबस कवर करेंगे सभी सब्जेक्ट्स का, Physics का, हिंदी का, Chemistry का, मैथ्स का, Biology का, English का, Physical Education का और Computer Science का। ये सब के सब सब्जेक्ट्स एक ही जगह पर आपको मिल रहे हैं, आपने कहीं नहीं जाना। सभी के सभी क्लासेस बेटा लाइव रहने वाली हैं और सभी के सभी लेक्चर जो है वो Hinglish Language में रहने वाले हैं, यानी जिस तरीके से हम आपसे बात कर रहे हैं, है ना, ये आपको समझ में आ रहा है क्योंकि मैं हिंदी में बात कर रहा हूं और पीछे English में लिखा हुआ आ रहा है, तो वैसे ही रहने वाला है। छह की छह दिन क्लासेस लगेंगी बेटा, क्योंकि इलेवेंथ क्लास है ये, ठीक है ना? तो छह की छह दिन आपकी क्लासेस रहने वाली है, ठीक है? और हर क्लास की ड्यूरेशन लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट यानी पौने दो घंटे से लेकर दो घंटे तक जा सकती है, इससे ऊपर भी जा सकती है भाई, गरियाना मत किसी टीचर को कि उससे ऊपर क्यों कर दी क्लास, ठीक है ना?
दो घंटे तक रहेगी। और एक दिन में दो क्लासेस होंगी, तो टोटल हफ्ते में बारह क्लासेस होने वाली।
बारह क्लासेस हैं।
बारह क्लासेस दो घंटे की एवरेज पकड़ता हूँ, चौबीस घंटे आपको पीडब्ल्यू की Uday 2.0 बैच को देने हैं। And then we will make sure कि भाई आपकी class 11 की एग्जाम बहुत अच्छी जाए, आप 95% के ऊपर आराम से स्कोर कर लो।
और क्लास नोट्स हर लेक्चर के साथ प्रोवाइड किए जाएंगे। जो भी टीचर पीछे एनोटेट करेंगे, पीपीटी पर पीछे लिखेंगे, उसकी आपको पीडीएफ के रूप में वो नोट्स अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। अच्छा, डीपीपी मिलने वाली है। ये डीपीपी क्या चीज होती है? तो देखो, हर लेक्चर के साथ आपको पंद्रह, बीस, पच्चीस सवाल आपको बना करके दिए जाते हैं, जो कि एक टाइप का होमवर्क होता है। इसको बोलते हैं डेली प्रैक्टिस पेपर, ठीक है।
तो एक एक करके टीचर को इंट्रोड्यूस करते हैं। सबसे पहले Physics की बात करें तो शैलेंद्र पांडे सर भाई बहुत खतरनाक टीचर है, बहुत मजेदार तरीके से Physics पढ़ाते हैं, है ना।
शैलेंद्र सर,
जो बच्चे इनको नहीं जानते भाई आप बस लिख दो NCERT Wallah चैनल, वहां पे सर के बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। Physics वाला फाउंडेशन चैनल पे भी सर ने पढ़ाया है। Specially sir NEET specific teacher है, पर हमारी रिक्वेस्ट पे लास्ट ईयर इन्होंने कहा था कि मैं बोर्ड एग्जाम्स के बैचेस भी लेना चाहूंगा। तो सर आपको मिलेंगे class 11 के Uday 2.0 में।
Physical Chemistry के master Arvind sir, sir please मैं इनवाइट करना चाहता हूं अरविंद सर को।
Arvind Singh sir, आप तो अरविंद सर हमारे कोटा विद्यापीठ में पढ़ाते थे, है ना। और सर का वीडियो मेरे पास जब मैंने देखा था तो मुझे बहुत इंगेजिंग, बहुत मज़ेदार और मतलब मेरे को लगा यार कि मैं देखने लगा तो करीब करीब मैंने आधा घंटा 45 मिनट ऐसे ही देख लिया पूरा वीडियो, है ना। और फिर मेरे को लगा अरे <laughs> डेमो जनरली मैं 10-15 मिनट देखता हूँ एंड then, अ, उसमें से मैं देख लेता हूँ कि क्या करना है। जैसे ही आपका वीडियो आया तो मुझे लगा यार क्या सही तरीके से Chemistry पढ़ा रहे हैं, मतलब बहुत इंगेजिंग और बहुत एंटरटेनिंग तरीके से। Physical Chemistry तो स्पेशली class 11 में बहुत टफ होती है, है ना। मतलब मेन मैं कहूँ 80% ऑफ द Chemistry class 11 की फिजिकली होती है। और फिजिकल क्यों टफ लगती है बच्चों को? क्योंकि उसमें आता है Mathematics, है ना। तो जो भी बच्चे Biology लिए हुए होते हैं उनको बहुत ज्यादा दिक्कत आती है Physical Chemistry के पहले चैप्टर से ही some basic, uh, concept of Chemistry जहां पे मोल कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाता है। तो वो सारी चीजें सर का पढ़ाने के तरीके से आपको लगेगा कि यार बिना पेन उठाए क्वेश्चन बन रहे हैं, Chemistry का एकदम फील आ रहा है। और वो पूरा जो वाइब है ना Chemistry का, जो Chemistry जिनको भी टफ लगती है, जिनको स्कूल में समझ में नहीं आ रही, जिनके यूनिट टेस्ट में कम नंबर आए, उन सारे बच्चों के लिए Chemistry बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएगी। Physical Chemistry का हर एक क्वेश्चन आपका सही होगा जब आप class 11 का Chemistry का पेपर देने जाओ। इसके बाद इनऑर्गेनिक Chemistry, भाई मेरे फेवरेट विजेंद्र सर, बहुत पावर हाउस है एनर्जी के, है ना।
विजेंद्र सर आ जाइए सर। विजेंद्र सर कहाँ है?
आ, मतलब मैंने अभी इनकी NCERT Wallah पे जब मैराथन क्लासेस चल रही थी तो भाई 10-10 घंटे 12-12 घंटे बच्चों को इनऑर्गेनिक एग्जाम के एक दिन पहले तक पढ़ाई है सर ने, है ना, साढ़े तेरह घंटे, और बहुत अलग एनर्जी से।
साढ़े तेरह घंटे।
मतलब ऐसा नहीं होता सर की क्लास में कि भाई शुरू में किस, किस एनर्जी पे सर जिस एनर्जी पे शुरू करते हैं खत्म भी उससे डबल एनर्जी पे ही करते हैं, मतलब एनर्जी के पावर हाउस है, है ना। और इनऑर्गेनिक Chemistry स्पेशली क्या होता है, 11th में बहुत प्यारे प्यारे चैप्टर है, पीरियोडिसिटी है, केमिकल बॉन्डिंग है, ये ऐसे चैप्टर है भाई इनको समझ लिया ना तभी ऑर्गेनिक समझ में आएगी, है ना, तभी वो Chemistry की असली फील है इन दो चैप्टर में। उसके बाद फिर पूरा एस ब्लॉक पी ब्लॉक वो सारी चीजें बच्चे कह-, कहते हैं यार इनऑर्गेनिक रटने की है, है ना, इनऑर्गेनिक कैसे होगी। तो भाई सर तुम्हारी इनऑर्गेनिक की पूरी जो जर्नी है उसको बहुत मजेदार बना देंगे, बहुत एंटरटेनिंग बना देंगे। और बेफिक्र रहो, सर को फॉलो करना, जैसा बता रहे जैसा होमवर्क दे रहे, रोज की क्लास रोज अटेंड करना, रोज का होमवर्क रोज करना, इनऑर्गेनिक Chemistry तुम्हारी बहुत मक्खन हो जाएगी। अब ऑर्गेनिक Chemistry में जो टीचर आपको पढ़ाने वाले भारती मैम, वो क्लास ट्वेल्थ में परिश्रम में पढ़ा रहे हैं, है ना, क्लास टेंथ में आईसीएसई के बच्चों को, CBSE के बच्चों को, नाइन्थ में अगेन अ फिनोमिनल टीचर। और मैम की जो सबसे इंपॉर्टेंट, अ, जो क्वालिटी है वो ये है कि भाई तुम्हारे साथ लगे रहेंगे आखिरी तक और मेक श्योर करेंगे, क्योंकि देखो यार इलेवेंथ की ऑर्गेनिक बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इलेवेंथ की ऑर्गेनिक समझ में आई तो ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक समझ में आएगी। Eleventh is the basic organic Chemistry. यहाँ के जो तीन चार चैप्टर है ना, ये समझ में नहीं आए तो बारहवीं का जो नाइन्टी परसेंट पोर्शन है वो ऑर्गेनिक है, मतलब बारहवीं में मैक्सिमम पार्ट ऑर्गेनिक का है, और वो तभी समझ में आएगी जब ग्यारहवीं के वो जो तीन चार चैप्टर है वो अच्छे से समझ में आए। तो वो सारे चैप्टर का आपको पूरा फील, मतलब वो चैप्टर ऐसे हो जाएंगे कि यार NCERT का कोई भी क्वेश्चन आप देखोगे तो आप यूं आंसर दे दोगे।
तो मैथ्स के लिए भाई एक और धुरंधर फैकल्टी हैं, हमारे आईआईटी जेईई एक्सपर्ट रहे हैं और लगभग, अ, दस से ज़्यादा सालों का एक्सपीरियंस मैम को रहा है। और मैम अगेन बीटेक हैं, यानी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं। तो मैम कैसा क्या एक्सपीरियंस आपका रहा है अब तक पीडब्ल्यू के अंदर? आप परिश्रम बैचेस लेते रहे हैं, जेईई के बैचेस लेते रहे हैं, और आप किस तरीके से आप वैल्यू ऐड करेंगे इलेवेंथ क्लास के अंदर बच्चों के लिए?
सर जैसे लास्ट ईयर मैं यहाँ पे तीन साल से परिश्रम बैच ले रही हूँ और जब भी हम परिश्रम बैच स्टार्ट करते हैं तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को ये रहता है कि हमारा इलेवेंथ बर्बाद था मैम, इलेवेंथ वीक था, तो मोस्टली हमको एक बार इलेवेंथ भी स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है तब जाके हमारा ट्वेल्थ स्टार्ट होता है।
हाँ जी,
तो इस बैच को लेने का मेन मोटिव यही है कि जब ये बच्चे मुझे परिश्रम में मिले तो ये स्टेटमेंट ना बोले कि हमारे इलेवेंथ वीक था, क्योंकि इलेवेंथ वो क्या है ना सर, नींव है, उसी के ऊपर बिल्डिंग खड़ी होती है। हम यहाँ पे क्लास इलेवन में बेटा ट्रिग्नो पढ़ेंगे तब जाके क्लास ट्वेल्थ का इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन समझ में आएगा। यहाँ पे रिलेशंस फंक्शंस पढ़ेंगे तब जाके वहां पे आप रिलेशन फंक्शन क्लास ट्वेल्थ में भी कनेक्ट होता है। तो बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो क्लास इलेवेंथ में अगर वीक रहेगा तो क्लास ट्वेल्थ में मेजर इश्यूज आएंगे। फिर क्लास ट्वेल्थ में कैलकुलस आएगा तो क्लास इलेवेंथ में लिमिट्स बैठा हुआ है। तो ये चीज़ हमें स्ट्रॉन्ग करनी है तब जाके क्लास ट्वेल्थ में आप कंफर्टेबल हो पाओगे। एंड मैथ्स का बहुत सारा रोल Physics में भी रहेगा सर, राइट, क्योंकि तब क्लास ट्वेल्थ में जो Physics स्टार्ट होती है उससे पहले भी शायद आप लोग बेसिक Mathematics करवाते हो।
वही वही मैं बोलने ही वाला था मैम। <laughs> बेसिक मैथ्स पढ़ाना पड़ता।
तो आई होप मैं अपने बच्चों को uday 2.0 के बच्चों को इतना स्ट्रॉन्ग करके भेजूं, जब क्लास ट्वेल्थ में परिश्रम में बच्चे पढ़ें तो उनको जब भी आप शुरू करो तो बेसिक Mathematics लेक्चर की नीड ना पड़े, वो ऑलरेडी टीचर्स को आंसर दें, Physics में कंफर्टेबल जोन में आंसर दें।
Biology वाले बच्चों में Biology के बेटा दो पार्ट्स हो जाते हैं, एक बन जाता है बॉटनी और एक बन जाता है जूलॉजी। मैम प्लीज आइए, रिंकल मैम को मैं इनवाइट करना चाहता हूँ, Rinkal Tyagi ma'am. Ma'am already परिश्रम के अंदर, अ, धुआंधार तरीके से बिल्कुल, अ, Biology चल ही रही है, है ना मैम? तो कैसा क्या रहने वाला है uday batch के अंदर भी मैम बता दीजिए बच्चों को।
A very very good evening everyone. बेटा जैसा सर ने बताया, रिंकल त्यागी, मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ बी से बहुत ही बेहतरीन सा सब्जेक्ट, that is botany.
तो जूलॉजी शायद मैं सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ मैम, जूलॉजी, जूलॉजी जैसे भी करते हैं इसको, तो मैम ही बेटर बता पाएंगे। डॉक्टर आरुषि तुली मैम, और पांच साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस मैम को है। ऑलरेडी मैम uday 1 के अंदर ऑलरेडी क्लासेस मैम दे रहे हैं और परिश्रम के अंदर भी मैम हैं।
यस,
मैम प्लीज बताइए क्या रहने वाला है जूलॉजी के अंदर और आपकी पेडागॉजी किस प्रकार से रहने वाली है।
गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मेरा गला थोड़ा खराब हो रहा है, मेरी असली आवाज़ नहीं है। <laughs> तो बहुत सारे बच्चों को ऐसे लगता है कि यार बायो आ गई इलेवन ट्वेल्थ में, अभी तक तो क्या हम बहुत छोटी सी बायो पढ़ते थे टेंथ तक, तो सबको लगता है कि ना बहुत रटना पड़ता है, बट ऐसा नहीं है। जब आप बायो से प्यार करना सीखोगे, आप बायो को समझने लगोगे, तो आपको बायो बहुत अच्छी लगेगी। तब आप छिपकली को छिपकली नहीं बोलोगे, आप उसको उसके साइंटिफिक नेम से बुलाओगे। आप पौधों को देखोगे, जानवरों को देखोगे, तो आपको लगेगा यार हम इन सबसे रिलेट कर पा रहे हैं। तो बायो को हमेशा मस्त होके पढ़ना चाहिए, और मैं तो यही बोलती हूँ हमेशा हंस के, खेल के, प्यार से, उछल कूद के साथ पढ़ाई करनी चाहिए, जो कि हम पूरे uday batch में यही करने वाले हैं। हंसी खेलते पूरी बायो निकल जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। और NCERT का तो क्या है, हम मिक्सी में घोल के पी जाएंगे।
English, और English में रहने वाली है निहारिका मैम। मैम प्लीज आप आ जाइए, बहुत ही जाना माना चेहरा निहारिका मैम, फाउंडेशन के बैचेस में आप देखते रहे हैं मैम को, है ना, और परिश्रम भी मैम लास्ट दो सालों से लेती रही है लगभग मैम, है ना।
हाँ, 2.0 भी ले।
और हाँ बिल्कुल, और uday के अंदर भी मैम, आ, 2.0 में अब हमारे साथ English लेने वाले हैं। मैम प्लीज English की क्या इंपॉर्टेंस है class 11th के लिए?
सर English जो है वो एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको हर जगह पे देखने को मिलेगा। तो मतलब मेरा मानना ये है कि English is more of a language as compare to a subject for all of us, क्योंकि English आप किसी भी सब्जेक्ट के आंसर्स भी लिखोगे ना, उसमें भी English इंपॉर्टेंट होती है, लिखना तो आना चाहिए। तो हमारी English में हम लोग जितने भी चैप्टर्स हैं उन पे फोकस करेंगे, साथ ही साथ आपकी स्पीकिंग स्किल्स पे फोकस करेंगे, because आपकी ट्वेल्थ के जस्ट बाद if you guys are preparing for CUET, तो जो ग्रामर है, जो इलेवेंथ का ग्रामर है स्पेसिफिकली, उसके बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो सीधा सीयूईटी में पूछे जाते हैं। तो ट्वेल्थ में हम लोग स्पेसिफिकली ग्रामर को केटर ना करके लिटरेचर पे, आपकी स्किल्स पे फोकस ज़्यादा करते हैं, लेकिन जो ग्रामर को सीखने का जो साल है, अपने बेसिक्स को जो क्लियर करने का साल है, that is eleventh. मतलब अभी तक नहीं किया तो रह गया, but this year should be the year जब आप लोग अपने ग्रामर के बेसिक्स को भी स्ट्रॉन्ग करोगे।
Computer Science के जो सर रहने वाले हैं वो प्रतीक सर रहने वाले हैं। ऑलरेडी पहले भी सर से हम उड़ान 2.0 के लॉन्च के दौरान मिल चुके हैं और सर बिल्कुल नए मेंबर हैं हमारे Physics Wallah के, लेकिन भाई टीचिंग एक्सपीरियंस तो बहुत गजब सर का रहा है। सर प्लीज बताइए किस तरीके से Computer Science के सब्जेक्ट को आप केटर करने वाले हैं।
देखिए, सबसे पहली चीज मैं बच्चों को बताना चाहूंगा, जो लोग 10 से 11th में आए हैं और स्पेशली आईसीएसई से CBSE के अंदर अगर वो लोग स्विच किए होंगे तो इससे पहले आप लोग पढ़ चुके हो और आपको पता है कितना अच्छा कंप्यूटर एक सब्जेक्ट है। बात करते हैं कंप्यूटर की, तो सबसे जो बड़ी गलती लोग करते हैं कि कंप्यूटर को हमेशा इतने सारे सब्जेक्ट आए, स्लाइड के अंदर भी कंप्यूटर सबसे लास्ट में आया, लेकिन मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि क्लास में आइए और कंप्यूटर जो है आपका सबसे टॉप पे जाएगा और हंड्रेड अपॉन हंड्रेड लाने की जिम्मेदारी जो है मेरे ऊपर छोड़ दीजिए।
क्या बात, क्या बात।
क्लास के अंदर आइएगा, प्रैक्टिकल कैसे होता है, कैसे प्रोग्रामिंग्स के बेसिक्स होते हैं, कैसे एक कंप्यूटर पूरी तरीके से काम करता है, ये सारी चीजें बताऊंगा। ये इकलौता सब्जेक्ट है जिसके अंदर आप सब कुछ प्रैक्टिकल अपने सराउंडिंग में देख सकते हो।
वीकली शेड्यूल बच्चों क्या रहने वाला है आपका, किस प्रकार से क्लासेस रहने वाली हैं? क्योंकि अभी हिंदी के लिए और आप सोच रहे होंगे कि Physical Education के लिए टीचर्स क्यों नहीं अनाउंस किए गए, तो भाई वो सरप्राइज भी रखते हैं कुछ तो, है ना, बाद में धीरे-धीरे बैच के अंदर उसको रिवील करेंगे। तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो बच्चा uday 2.0 की क्लासेस अटेंड करेगा 29 जुलाई से।
देखिए
बच्चों का एक्सपीरियंस शेयर करते हैं एक बार, है ना। बच्चा आ जाओ आप लोग सब।
आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
तो तीन लोग, तीन बच्चे हमारे पास आए हैं।
तीन बच्चे हैं।
हाँ सर, मेरा नाम धीरेन गुप्ता है।
अच्छा, आप uday 1.0 बैच में थे, कैसा लग रहा है?
हाँ जी। हाँ जी। सर बहुत अच्छा लग रहा है आपसे मिलके।
<laughs> अरे मुझसे मिलके आपको सर पढ़ा रहे होंगे।
सर सब टीचर से मिलके। यस सर, सबसे मिलके।
अच्छा, कै-, कैसी रही क्लासेस, क्या चल रहा है?
सर बढ़िया चल रहा है सब।
बढ़िया।
यस सर।
ओवरऑल मतलब क्वेश्चन वोश्चन बन रहे class 11th के?
यस सर, बन जाते हैं।
NCERT पूरी समझ में आ रही है?
Yes sir.
DPP रोज सॉल्व करते हो?
Yes sir.
हाँ, टेस्ट दे रहे हो?
Yes sir, test मिलेगा।
सारी बातें समझ में आ रही है जो क्लास में हो रही है?
Yes sir.
अच्छा, क्या बोलना चाहोगे जो बच्चों अभी तक 11th में तैयारी शुरू नहीं की, क्या अभी स्टार्ट करेंगे तो 11th का सिलेबस टाइमली कंप्लीट हो पाएगा इन बच्चों का?
यस सर, डेफिनेटली हो जाएगा 11th का सिलेबस। uday 2.0 में लाइक, uh, बेसिक्स बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, NCERT बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी, सो वो 12th में भी हेल्प करेगा।
आप भी uday 1.0 के हो?
जी सर।
अच्छा, कैसा लग रहा है uday 1.0 में?
सर मज़ा आता है uday में, क्योंकि मतलब आपका एक तो अर्जुना होता है जहाँ पे जेई के लिए आप पढ़ते हैं, पर साथ में स्कूल में भी आपको NCERT को फॉलो करना होता है, तो उसके लिए uday बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है।
हम्म, तो आपके स्कूल के जो एग्जाम्स होंगे उसमें अपने स्कोर आपका इम्प्रूव हुआ होगा uday को लेने के बाद, है ना?
Yes sir. यस सर।
तो जो अभी अभी क्वार्टरली एग्जाम कब है आप लोगों की?
सर अभी हो के हुए हैं, अभी हुए, अभी हुए हैं जस्ट।
हो आ? अभी होना है। अच्छा, तो कैसी चल रही है उसकी तैयारी?
यस सर। सर बहुत बढ़िया।
बढ़िया, मजा आ रहा है।
Yes sir.
चलो, आपका क्या नाम है?
सर मेरा नाम अर्पण है और मैं अभी करंटली uday 1.0 बैच से पढ़ रहा हूँ।
अच्छा, अभी गुरु पूर्णिमा ऑफर चल रहा है तो आप, अ, PW की मोबाइल ऐप पे जा सकते हो, सारे बैचेस की प्राइस को ड्रॉप कर दिया गया है। तो जो भी बच्चों का जो भी गोल है उस हिसाब से बैच लीजिए। जिनका गोल है कि यार मेरे को 11 की NCERT अच्छी करनी, तो this is for you, uday 2.0 is for you. 11 की NCERT लाइन बाय लाइन यहाँ पे कवर कराई जाएगी, इन टेक्स्ट क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे, पूरी NCERT जो मैम ने कहा ना मिक्सी में डाल के एकदम घोल के पिला दी जाएगी, वो आपको यहाँ पे मिलेगा। पर जिनका भी सपना कुछ और है, जेई की तैयारी करनी, नीट की तैयारी करनी, तो उसके लिए हमारे पास स्पेसिफिक बैच है, अर्जुना जेई 3.0, अर्जुना नीट 3.0।
मैं भी आप लोगों की तरह ही थी, ऐसी शैतान सी, पढ़ाई नहीं करती थी ज़्यादा। तो क्या होता है अपन को समझ नहीं आता एक पॉइंट पे कि हम जेई करें कि हम नीट करें। तो ये बैच आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो लोग कंफ्यूज रहते हैं, जिनको अभी डिसाइड करनी है चीज़ें, तो ये बैच बहुत अच्छा है ताकि आप ट्वेल्थ में पहुंचो तो आप ब्लैंक ना रहो।
तो लास्ट में बेटा बस यही बोलना चाहूंगी फिर से कि आपके किसी भी ड्रीम कॉलेज का रास्ता आपके 11th और 12th दोनों क्लास के सिलेबस से होके जाता है। तो this is the right time, start कर दो एकदम 29 जुलाई से अपने 11th पे काम करना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं 29 जुलाई को।
ठीक है, तो गाइज आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं, ठीक है ना, अपने अपने बैचेस के अंदर, अपनी अपनी क्लासेस के अंदर। आप सभी को, अ, ऑल द वेरी बेस्ट, अपनी तैयारी आप इसी तरीके से बढ़िया करते रहिए। मिलते हैं uday 2.0 batch के अंदर। Bye bye.